नमस्कार दोस्तों, India ab bolega में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के Jaunpur में बच्ची से दुष्कर्म करने का आरोपित पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बताते चलें कि सुजानगंज थाना क्षेत्र के एक गांव में मासूम के साथ दुष्कर्म के आरोपित को पुलिस ने बुधवार को मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया। आरोपित जितेंद्र कुमार पुत्र रामदास निवासी देवापुर के पास से तमंचा व कारतूस भी पुलिस ने बरामद किया है। इस घृणित कार्य में शामिल आरोपित की धरपकड़ के लिए पुलिस मंगलवार रात से ही कईयों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही थी। आरोपित का बलात्कार पीड़िता के सहपाठी बच्चों से आमना सामना कराया गया तो बच्चों ने उस अभियुक्त को पहचान लिया और बताया कि जितेंद्र ही पीड़िता को बार बार अपने पास बुला रहा था, वह कान में कुछ बोल रहा था। पुलिस की ओर से कड़ाई से पूछताछ में आरोपित ने अपना जुर्म कबूल कर लिया और खून से सने कपड़े को सरोज विद्याशंकर डिग्री कॉलेज बहद ग्राम फरीदाबाद के सामने बरामद कर लिया गया। गांव में प्रयागराज के सराय ममरेज थाना चनेथू निवासी राजमणि के पुत्र पवन कुमार की बारात आई थी। सोमवार को बारात में शामिल कोई व्यक्ति बच्ची को बहला फुसलाकर दुकान दिखाने के बहाने घर से करीब 250 मीटर दूर स्थित बगीचे में ले गया और वहीं उसके साथ दुष्कर्म कर छोड़कर फरार हो गया। रात करीब 12 बजे खून से लथपथ बच्ची रोती बिलखती किसी तरह घर पर पहुंची। उसकी दशा देखते ही परिजन हतप्रभ हो गए। अभिभावक बच्ची को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले लाए। डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद हालत गंभीर देखते हुए पुलिस संरक्षण में जिला महिला अस्पताल रेफर कर दिया। उसका उपचार चल रहा है। वहां मौजूद पुलिसकर्मी मीडिया कर्मियों को पीड़िता के अभिभावकों से मुलाकात करने के लिए रोक लगा रखे हुए हैं। मामले की छानबीन में जुटी पुलिस संदेह के आधार पर कुछ लोगों को हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ कर रही थी। इसके बाद पुलिस अधीक्षक अजय कुमार साहनी ने आरोपित को पकड़ने के लिए पुलिस अधीक्षक ग्रामीण के नेतृत्व में टीम बनाई थी, जिसमें कामयाबी मिल गई।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।